वेल्टम तो माई यूट्यूब चैनल जोजसिश्टिवी क्लास अर्थ की एक्सरसाइज 15.1 है आज से मारा नया एक्सरसाइज और शुरू रहा है जिसका नाम है अलेकों से पर्च है त्यान से देखिए गास को क्योंको इंपॉर्टन कोश्चन है एक कोश्चन इस टाइप का आपता ही आता है कि किसी अस्पिताल में एक रोगी का प्रति घंटे लिया गया तापमान दर साथ है मतलब कोई अस्पिताल है वहां पर रोगी को भरती कराया गया है उसका एक घंटे में तापमान मतलब उसका टेंप्रेचर मतलब उसके बॉड़ी कितनी कितना उसको फीव तो एक बज़े दुपहर की बात कर रहे हैं यह तो सुबह का 9am है यह 10am है 14am 12am यह हमारा है टीके अब हमको बताया क्या है कि एक बज़े दूपहर को तापमान कितना था यह हमताना है तो हम क्या करेंगे इस तरीके से आप जब इसको करेंगे तो graph paper पर करेंगे तो graph paper फिलाल मिरे पास खत्म हो गए तो यह आपको पढ़ाने ही पढ़ाना था इस बज़े से कि मैंने ठीक है यह हैं सबनाया है टाइंट पिरेड बताना है कि यह निया-बजे के बीच यह तो हमारा एक था और इसको अमने इस तरे के सी अम्यों मो Clearly हुआ हैं मतलब एक से लेकर दो बजे तक के बीच में समय समान समान था तो हम यहां पर लिख देंगे एक जो है वो दोपहर के चला है ठीक है तो यहां पर हम लिख लेंगे दोपहर एक बजे से दो बजे के बीच तापमान जो था वो कैसा था समान था ठीक है नैक्स कोशन कह रहा है देड़ बजे दोपहर रोगी का तापमान क्या था देड़ बज़े की बात कर रहे हैं फिर यह करें इस निसकस पर आप कैसे पहुंचेंगे तो हमको करना पड़ेगा कैसे क्योंकि यहां पर तो यहां पर यहां पर यहां पर आया और हमने देखा था एक से लेकर दो बज़े के बीच का तापमान जो था वह समान रहा था मतलब यहां पर जो तापमान है वह कितनी होगा तो यहां का तापमान हमारा कैसे होगा तो यह बात हम यहां पर लिख देंगे 36.5 degrees Celsius अगर आप यह बात लिखना चाहते हो आप लिख सकते हो क्योंकि क्योंकि तो पहर एक बज़े से लेकर दो बज़े तक का तापमान जो था वह समान था इस बज़े से एंदेड़ बज़े के बीच का तापमान भी इतना रहेगा ठीक है चतितनी देखना पांट डिगर किना रहे रहा है किन अंतरालों में रोगी का तापमान बढ़ने का रुजण दरसाता है ठीक है कि नगे कहाँ पर मतलब जो है रोगी का तापमान ह wines बढ़ लाठ रहा था नहीं में बढ़ तो हम हमने देखा सुबह नौ बजे से लेकर यह हमारा पॉइंट कौन सा दर्सारा है 11 दर्सारा है यह नौ दर्सार नौ बजे से लेकर 11 बजे तक उसका तापान जो है वह बढ़ा था ठीक है इस तरीके से कोशन नौबर 1 जो हैं वह हमारा पूरा-पूरा कमप्लीट हो गया है अब करेंगे अपना कोशन नौबर 2 यह हमारा कुशन नौबर 2 यह कह रहा है कि एक निर्माता कंपनी की बिभीन वर्सों में की गई विक्री नीन आलेंग दोरा कि अ में its time वेखताना गी हैं तो यह रहा हमारा ग्राफ में य होती है इस में अधर हमारा वर्स दिखाया गया है इदर विक्री करोन में दिखाई गई है ठीक है इन्होंने पहले वाले कोश्चन में पूछा था सन 2002 में कितनी विक्री थी तो हमने यहां पर चार पर इसको मिला के देखा तो यह चार पर जा रहा है कहां पर जा रहा है मतलब सन 2002 में कितनी की विक्री थी यहां पर मिलिख देंगे 2002 में चार करोड की विक्री हुई थी की विक्री हुई ठीक है यह लिखतो दुसरे वाले में सन 2006 की बात कर रहेते हैं 2006 जो है वह हमारा यहां पर है है ठीक है 2006 हमारा यहां पर हम यहां पर मिलाकर देख लेते हैं सारे की सारे ठीक है इस तरीके से यह हमारा साथ है यह हमारा छे है ठीक है और यह आठ है आठ को इस तरीके से मिलाएंगे तो यहां पर मिलेगा और टीक है इतना हुआ और अब हम क्या करेंगे इसको भी मिलाई देते हैं यह हमारा कहां के 10 क्रोण पर जा रहा है तो यह कहां पर जाएगा पांच वाला कहीं पर नहीं जा रहा है ठीक है अब हमने देखा संदौजा 6 की बात कीती तो संद 2,006 जो यहां पर आ रहा है ठीक है यह कहना पर जा रहा है इसमें दोहजार 26 में तो कि यह हमारा दूसरा आंसर हुए अब यह वाला कुशन जो है वह देख लेते हैं इसमें दो पार्ट दिये गए हैं बी वाले कुश्यन में पहला है वर्स 2003 में दूसरा है सन 2005 में कितनी विक्री हुई थी तो पहला जो है उसमें कावला है 2023 को आगे बढ़ाते हैं तरीके से । हम कहां पर पहुंचते ह। इस पॉइंट किंश आ और Ś эфф कि यहां दोजार drg कि की होई है कितने कीविक्री यह स्वी कि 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 साथ करौ जाता है तो उसमें बोला गया था 2005 2005 इसको हम आंगे बढ़ाते हुए चलते हैं तरिके से तो हम इस पॉइंट पे पहुंच जाते हैं तो इस ततरी के से 2005 लिख देंगे इसमें हमारी कितनी की विक्रिवी थी 10 करोण की विक्रिवी थी अगर आपको पूरी लेंग्वेज में लिखना है तो आप लेख सकते हो कि कि संथो करोन की विक्री वी तीसरा वाला कुशन जो है वो हमसे कह रहा है वरस 2002-2006 में विक्रियों में कितना अंतर था तेसे हम गटायव loop से हमें गटाय रिघना हैं चाह को बहलेज़ने होसे नहीं ऊंतर क्ला省 फिरीने सfor हुआ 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 है हुआ हुआ है किặृज्ढक की भिकृकर न Commerce 서 कि 22 की थी हमारे चार क्रोण 26 की थी 8 क्रोण तो आप ज्यादा मेंसें तो हम घटाएंगे ठीक है तो ऐसे गण गड़ो ऑठ ट्रोड जीरो मत लगा वह इसे करोण ने साथ 00 होते हैं याद रखना ठीक है माइनस चार क्रोण तो क्रोण सबसे देखना पड़ेगा कि सबसे जदा आंतर कहां पर आया यहां पर देखो भाई हमारी कि 2003 में हमारी साथ करोन की विक्री हुई 2004 ठीक है इसको अगर मिलाते हैं 2004 पर पहुंचेंगे 2004 में हमारी हुई है पांच की विक्रीवी पांच करोन की विक्रीवी और फिर 2000 कौन सा पांच की विक्री 2005 में हमारी यहां पर विक्रीवी इनके अंके अंतर की बात करते हैं तो आठ में से चार गटाएंगे चार आएगा इनके अंके अंके अंतर की बात करते हैं यहां पे पांच है और यहां पे दस है दस में से पांच गटाएंगे तो पांच आएगा ठीक है यहां पे अंतर चार आ रहा है यहां पे अंतर पांच चलिएगा तो हम यहां पर लेगे सबसे ज्यादा अंतर दो हजार चार वा दो हजार पांच में है ठीक है तो 2004 में कितनी की विक्रीवी थी और 2005 में कितनी की विक्रीवी तो 2004 में हुई थी हमारी कितनी की पांच करोंड की करोंड लिग डारेक्ट ठीक है और इसमें हुई थी हमारी 10 करोंड की अब अंतर की बात करें ठीक है अगर अंतर की बात करें तो मंतर निकाल देंगे तो हम क्या करे इस तरीके सारे इसमें इस कोश्चन पी पार्टे कंप्लिट कर लिए हैं करें अब करेंगे अब फिर वाला कोश्चन तो यह रहा हमारा थार्ड वाला कुश्चन यह कहरा है वनस्पति विज्ञान के एक प्रयोग में समान प्रयोग साला परिस्थितियों में दो पौदे बी 2 pout अब उचाई गा थे उंसारा वाध क्या आयाता है कि क्यों क्यों परीछ स्कॉण आथे चाहरा है दो साधा निसकी क्या उचाई टीन थी तीन साधा ब्र Οिगीन उचाई की तो यह हमें हमें दसने मंसें रहा है दो सब्ता बाद, तीन सब्ता बाद, पौदे B की, तो यहाँ पे एक, हमें पौदे A का डाटा है, दो सब्ता बाद, और तीन सब्ता बाद, यहाँ पे पौदे B का डाटा है, तीन सब्ते बाद, और दो सब्ते बाद, ठीके, तो हम यहाँ पे question यह जो है, हमारा graph इस तरीके स सद्रान से सफता के तो इस तरीके से यह हमारा दिया गया है तो इसको कि दिखते हैं लाके देखा है इस तरीके से इंगे अरकी नहीं ढ की लाइन है तो यह डॉटेड वाला जो है वो पौधे A की लाइन है और यह जो पूरी जो इस्ट्रेट मतले लाइन जो हमारी प्रॉपर लाइन कीची हुई है वो बी की है ठीक है तो ए वाले के लिए देखते हैं मैंने पीछे जगे छोड़ी है कि नहीं तो कुश्चन की जगे पर यह आ सबस्गे तो हमें एक बीच का पंट मिलता है जो कि 6 और 8 की बीच में 6 और 8 के बीच में क्या होगा साती थो तो दो सत्ता बाद वारे एक ही उचाई कितनी है साथ सेंटीमिटर और यहां पर हमारा ए और दोनों मिल आए तो यह पाइं और दोनों है मतलब एकी विए हमारी सा सेंटीमेटर हो जाएगी 12 सब्ता बगी सक्षांट सैंटीमेटर हो जाएगी हमारे somm Keeping अधर आए हैं तो यह are गापे ही लिखते दे रहें तो धो सप्ताबाद हमारी उचायी क्या हो जाएगी şur ते सची मेट scholarly थी और दोनों की जाई सास सेंटी मिटर एक की पॉइंट पर थे अगए किंध की हम देख लेते हैं आपको फिर से दिखा देते हैं वहाई दो सप्ता वाद दोनों एक की पॉइंट पर मिल ओंधा चींद weather कि हमा रहा है तो बी की उचाई जो है थोड़ी सी ज्यादा हो जाएगी 10 cm तो हम यहां पर लिख देंगे सब्सक्राइब के बाद सब्सक्राइब के तो दूसरे सब्सक्राइब किभा पर की employ ad है Name 58 में ससाफ को घटा देंगे हमारे दोनों संतिमेटर में नेक्षट है डूसरे सप्ता के अंत में तीसरे सप्ता के आंत तक पौुद्य के उचाह कितनी वड़ी अब बीकी बात कर REMA तो भाई हमने देखा था दूसरे सप्ता में साथ थी तो दस में से साथ को घटा देंगे तो इसमें भी वही काम करना है दस में से साथ को घटा देंगे तो हमारा क्या जाएगा की सेंटेमीटर आजाएगा 3 सेंटीमीटर है अब यह करा है किस सब्ता पूर एक उचाई सबसे अधिक बढ़ी है ठीक है एक उचाई के बढ़ने की बात कर रहे है तो यहां पर एक सब्ता हम इसकी उचाई कितनी बड़ी है दो सेंटीमीटर वड़ी है आप देख सकते हो हम प्रारम किया था यहां से एक पर पहुंचे तो किसकी बात कर रहते हैं यह एक ही बात कर रहते हैं एक हमारा डॉट वाला है तो एक सब्ता में दो सेंटीमीटर वड़ी एक दो दो सेंटीमीटर वड़ी तो दूसरे सब्ता में कितना बड़ी है यह मारी दो पे थी कहां पे पहुंच गया अगर इतने के बीच में कितना गयाव है पाँज गयाव सब्ससेंटी मिटर बड़ी 9 0 crew 510 स 12 cm बड़ी खाली बी में 1 संटी मेटर कर देते हैं डी जो है पेले सब्ता में एक ही était संटीमीटर वड़ा ताकश अनिक्ना यह एक वाला सफता में एक ही संटी की सेंटी मिटर वड़ी दूसरे सप्ता में पहले हमारी कितनी यहीond का रेक्ट पहुंच गई मतलब कितने सेंटीमिटर बड़ी कि यह तो इसं सबसे ज़्य यह हैं कि इस सबसे ड्यां लंबाई यह तो सबसे ज्यादा हुआ जो है कहां कर फुर्पता है दूसरे सब्सक्राइब डरी ऑफ है कीघ्वाओं तुरे सबस्दों के लिब MIN movement बी की बात करें तो बी जो है पहले सप्ता में एक सेंटीमीटर बढ़ा है दूसरे सप्ता में छे सेंटीमीटर बढ़ा है तीसरे सप्ता में चार सेंटीमीटर बढ़ा है तो यह इसकी वी लंबाई दूसरे सप्ता में सबसे ज्यादा बढ़ी है तो हम यहां पर आंसर लिखे सबसे कम बढ़ें थे सबसे कम पुचा है यहाँ हमें फिखालनाạnh पड़ेगा देखो यहांपे सब सही कम होता थो पहले सब्सक्राइं हमारे यहां पे एंसर हो जाएंगा ठीक हम लागा यह techniques सब्सक्राइब मतलब बढ़ी पूछे जाएगा यहां पे कम पुछा गया तो मेरी लिख देंगे पहले सब्तह में तिके पहले सब्तह में लास्ट वाला कुष्चन का कह रहा है कि कह रहा है क्या किसी सब्ता हमें दोनों पुद्रों की उचाई समान थी तो भई अमने देखा पहँ में इसके उचाई जोती ती समानी थी तरहें चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज कर लें और इन्हों नहीं कर लिया है उनको ठैंक्यू अगर हमारी वीडियो को आप सेर कर देंगे अपने गृूप में तो हमारा बहुत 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 बहला हो ज लोगो दिखो वहां पर आपको हमारा आप मिल जाएगा वहां पर लिखा है नसी आई टी बुक्स और सुलूसन उसे आपको डाउनलोड कर लेना आपको फ्रीम में बुक्स और सब्सक्राइब कराया जा रहा है ठीक है अभी करें निम लाले किसी सक्ता के प्रतेक दिन के लिए ब Rainbow I am an Эter Capital और साथ है तो तापमान और दिन के हसाथ सेवं में बता रहा है यह बता रहें प्लीन पॉराननिक तापमान समान ठांख कर रहा है ठीक है तो यहां पे हमको इस अब रहां आपको अप्रत वर मारी थाल्नेट डिकए कर चीज तरु हैं आपको बता देते हैं कि देखो मैस्ताब्र दर्ग को हम पूर मानित आ नो मानित वाली मानिगे अवानिव थेज़िन ठीकिए यह लाइन हम अगर लिखा नहीं है लेकिन आपको इतना दुद्धी मक लगाने पड़ेगा यह हमारे दिन लिखे हुए हैं यह तापमान लिखा है इन्हों ने का कि जिन किस दिन जो है पुलबानमानित अप्मान वास्थमी तापमान तो भाइं हमने देखा कि यहांपर के एक पॉइंट है जहांपर के समानगे निकलता है इसको यहांपर मिलाके से मिलाके शुकर का दीनिकलता है तो पुप्रवी का दीनिकलता है तो कि नहीं हमारे हो जाएंगे अंसर हो जाएंगे पहले वाले पॉइंट के तो यहाँ पर लिख देंगे कि समान इन ताप मान ताप मान किस-किस दिन थे मंगल वार शुक्र वार और रवी वार ठीक है स्पाका हमारे समाथे इस तरीक के से हमने लिख लिए अब बी वाला पार्ट जो है वो हमसे क्या कह रहा है यह गो कितना था ठीक है सब्ता मे अधिक पूरओ अनमानित वाला ठीक है मतलब है और भरस यह तो यहीं पर हमको दर्स आ रहा है ठीक है अधिक्तम दिन की बात नहीं कर रहे है तापमान क्या था ठीक है तो इस यह जो हमारा है इसको हम थोड़ा सा मिलाकर दिखते हैं तो पहुंचेगा मेरे कहाल से सब्सक्राइब दिखते हैं सीधी लाइन नहीं है इस तरीके से यह मारा 35 पर जा रहा है ठीक है कहां पर जा रहा है 35 पर जा रहा है तो हमारा बी कांग से जो है वो क्या हो जाएगा देखते हैं वाले में लिखा है सबस्त हमें वास्तिक निवनितम तापमान क्या खार बस्तिव्लोस कर तो यहां पर जा यह कर लगा और आपर छ्म था अंगे टो यह था अऔर एंगे तो यहांगे हमारा कहा पर जाएगा भंदान पढ़ा के दो दिन हमारे निकल यह डिइन की बात कर रहे है तव用 दिन को मारा सबसे कम था 15 डिग्री सेल्सियस तो हम यहां पर लिख देंगे 15 डिग्री सेल्सियस तो यहां पर बात भी लिख दो यह है क्या तो मैं यहां पर लिख देते हैं पूर्वा नूमा नित अधिकतम अधिक तम तापम्न और यहां पर लिख देश कर देखें हैं अधिक तंव नून तम तापमान तरे डिवाला बटाश्रीश का लाफ्त पार्टा है वह क्या कह रहा है वह क्षAssadman हैं पूर्वाण में अनुमानी ताप्मान मीं अंतर सर्वादिक था अब हमें अंतर देखना है कि दोनों में अंतर जो है सबसे अधिक था तो यहां पर हम देखते हैं कि यहां पर अंतर जो है पांच दिगरी सेल से देखो यह 15 है यह 20 है तो इनके बीच में हमारा थोड़ी का अंतर होगा दो तीन का अंतर धाई का अंतर है मालो यहां पर तो समान था यहां पर इसको अगर मिलाते हैं तो यहां पर 25 पर आता है यह 30 पर आता है तीक है यहां का अंतर जीरो यहां का अंतर मालो धाई है यहां का अंतर पांच है यहां का अंतर यह हमारा कहां पर जा रहा है तीक है यह ह अंतर दसका और यहां पर अंतर कि बात करें हैं तो यहां पर पांच गोंडर आ ठीस हो 25 5 कंडर त्यक्ति यहां पर समान है तो सबसे जदा अंतर हमारा यहां प्यार रहे और यहां प्यार और इसाँ प्रेंटा गुरुवार था कुल बरहस्पतिवार था तुम ह confidence सरवाधिक अंतर मम्मी देदी कॉल कर लो यह था गुरुवार को गुरुवार यह अब रहस्पतिवार ठीक है इस तरीके से question number four भी हमारा complete हो गया है आप करेंगे अपना पांच वाला question यह रहा हमारा question number five यह करा नेमें नितालिका का प्रयोग कर एक रही कि आलेख बनाई इस दालिका दिये गई है पर उसके बाद हम second वाला बनाएंगे ठीक है तो हम यहां पर पहला वाला ए वाला जो है उसको बनाएंगे इस तरीके से हमने free hand बनाएंगे ठीक है इधर हमने लिख लिए पर वर्स और इधर Mark यज इधर दिये हैं करिके तो इन्हों ने कितने वर्स दियते हैं बहई ध्यान से सय्कों 2023 से इंक रजोड़ों करते हैं सबते यहां bütün 2013 यहां 6,4 यहाँ पे, 2 हजार 5 यहाँ पे, 2 हजार 6 यहाँ पे, और 2 हजार 7 यहाँ पे. जरूरत नहीं है, लेकिन लिखे लिए कोई फार्प नहीं पढ़़ता थो जार 7 की. और दिन की बात करते हैं, तो मान लो दिन हमारे पास है eighth, 10, 5, 12. ठीम हमान लो दो यहाँ पे है. चार यहां पे है छेह हैं ठीखे यह हो गये चाहें तो आप इस तरीके से lines by draw कर सकते हो अपनी sociale और यह बहुत बेर रहेगा ठीखे और इस तरीके से graph पे नहीं बना रहे हो freehand भी ऐसे बना सकते हो अगर आप freehand भी बनाओगे कोई काटने वाला नहीं है ये भी ध्यान रखना ठीक है फ्री हैंड में मोस्ट आदर टाइम जो होते हैं टीचर्स अगर मेरे जैसे टीचर्स हुए तो वो ज्यादा नमर देते हैं क्योंकि लिवाए फ्रीहेंड बनाने में तोड़ी सी ज्यादा मेंनत लगतीemie कमपैर टू गषप पेपर एतना हो गया हमें दो हजार थीन वे पouthता गया था ओर समय將 जो जांधा है है आर्थ हमारा ये हैं तो यह कुंको भी मिला था कि इसको हम इस तरह के से बना देंगे 2004 पे 2004 यह है और इस पर पताया गया है 10 हमारा यह है तो यह कट पॉइंट हमको मिला 2005 पे 5 पे चलना है 2005 यह है पांच हमार नहीं होगा किसे पर हमको समझ लो यह कट पॉइंट मिला है 2005 पर तो तो हमको कैसे चलना पड़ेगा इनको मिला यह इस तरीके से चलना पड़ेगा इस तरीके से तो यह जो हमारा ग्राफ बना है वह हमारा पहले वाले कुश्चन के लिए ग्राफ हो गया देखा ना कितनी आसानी से बन गया अप लोग घबराया मत करो अगर हमसे पढ़ोगे तो सारे मैट्स के लिए जो गवराइट है ना वह दूर हो जाएगी अब यहां पर जो एक ग्राफ में यह गाउं में पुर्सों की संख्या यह इस्तरियों की संख्या तो इंडिका ग्राफ जो है वह हमें बनाना है अग्राफ देख लिए ना डेटा इ परटकल दिया है और उन्होंने समझ कोड़ें से स्टार किया है 12 यहां पर भी संख्या क्योंने टरुट तो इसन तर particulier यहां पर यहां पर लाइन कीची ठीक है यह हो गया हमारे क्या यह हो गया है हमारे वर्ष ठीक है और इधर यह क्या है हमारे कि इधर वर्ष हो गया इस्तरी पुरुष की संख्या हो जाएगे यह आपर लग देंगे इस्तरी पुरुष संख्या और संख्या जो है वो हमारी कैसी है हजारों में है ठीक है हजारों में है कितना हो गया यहां पर हम वर्स अच्छन 2003 मानलो यहां पर है 2004 हमारा यहां पर है 2005 हमारा यहां पर है 2006 हमारा यहां पर है 2007 मालो हमारे यहां पर है यहां पर चाहिए, तो 2008 लिख लो जरूरत नहीं है, मैं लिख ले रही हूं, ठीके, इतना हो गया, अब हमको मालो यहां पर, यह 0 था, यह हमारा 2 है, ठीके, हमें कहां तक चलना है, ठीके, दो क्या हम से नो 10 ज्यादा रहेंगा एक दो इन चारण पाँच छैफिए शाथ्न, नो दस, घ्यारा ठीक है बारा तेरा चौदा ठीक है यहाह तक काफी है हमें फिलाल चौदा थाकी चलना है चाहें तो एक एक्स्ट्रा भी बना लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि इतना हो गया अब हम क्या करेंगे यहां पर यह मारे पॉइंट्स बने हुए हो यह हमारे वर्स दिये गए अब अपनी साणी पर जलते हैं ठीक है साणी को दिफ्धान से देखते हैं सन 2003 में पूरिस की संख्या 12 थी और इस्तियों की संख्या 11.3 थी तो 2003 हमारा कहा पर यह न इस तरीके चाएं तो आपस हिससे हलकी एल्की लाइन डॉटटेट लाइन ड्रॉट कर सकते हो ठीकर तो फूरुश की संख्या 10 थी ते एरा थी तेरा हमारा यह है ठीक है तो हमको यह पॉइंट मिला से bio हमारा poverty इसन कुछ मिला मिला इस्तरी ओंके लिए ठीके इतना हो गया और यहां प Зडोएंच यो बनाएंगे थिके दो को छो जो होगी वह इस्तरियों की होगी और लूम दोफाजार की बात करते हैं San 2004 में हम देखते हैं 12.5 पुरसों की संक्या है इस्तरियों की 11.9 थीज़ा भी ध्यान कियेगा है यहां पर 1000 डाला है सब्सक्राइब लिए इस तरीके से हम यहां पे डॉटेड लाइन जो है वो बना लेंगे तो 12.5 हमारा कहा पर आएगा इस तरीके से चलेंगे 12 13 के बीच में 12.5 हुआ तो यह तो हुआ पुर्सों के लिए इस दिवियों के लिए 11.9 तक 11.9 मतलब यहां से 12 से कुछ पहले हमारा होगा 11.19 ठीक है इतना हो गया अब हम सन 2005 के लिए भी dotted line जो है पहले सही बना लेते हैं क्योंकि हमें पता ही है यह तो हमें draw करना ही पड़ेगा सन 2006 के लिए भी हो गई सन 2007 के लिए भी हो चली आफ के लिए तो दिये नहीं है अब हम सन 2000 क्यों साडिय सन 2005 के लिए आट गया है और सम्भ मौर दिया गया है और सब्सक्राश को हम दशमलब यहां पर क्या करेंगे इ Zusch添 कि दोनौं के लिएक ट्ना दिया गया है तो 3 हमारा कहां तो अब हम क्या करेंगे इस तरीके से यहां पर भादिंगे और पुर्सो की संहा इसमें 13 नहीं थी है हमने गलत कर दिया है पुर्षों कि संहान तोजा तीन में 13 नहीं 12 थी मैंने पता नहीं 13 कैसे पड़ लिए तो इसको हम सही कर लेते हैं तो हम यहां पर बारा तो हमारा यह वा ना टीक है और 11.3 यह वा अब आया नहीं समझ में ठीक है यह वा दोनों के लिए 13 था संदोजाशे में पुर्सों के लिए 13.2 ठीक है तेरा यह हलका सा उपर चलेंगे तो यह हमारा 13.2 पुर्षों के लिए 13.6 ठीक है 13.6 मतलब 13 और 14 के बीच में हलका सा उपर यह हमारा इस्तरियों के लिए हो गया ठीक है अब हमारा संदोजाशाशाट में कितना दिया है हम पढ़के बताए रहे हैं ठीक है संदोजाशाट में पुर्सों के लिए 13.5 ठीक है 13.5 मतलब इस से थोड़ा सा नीचे 13.5 पुर्सों के लिए 12.8 मतलब 13 से कुछ नीचे तो वो हमारा क्या हो जाएगा 12.8 इस्तरियों के लिए ठीक है यह हुआ अब हम पुर्सों वाला जो है वो मिला लेते हैं तो 12 ठीक है 12 से कितना चलेंगे 12.5 यह रहा पुर्सों के लिए फिर 12.5 से हम गए 13 ठीक है 13 से हम गए 18 यहाँ जचए पूरुश के लिए ठीक है और ये है इस्तरी के लिए कौन सी लाइन रेड लाइन वहाँ एया को रहे लिए इस तरीके से, हमारी है और ब धूनों ही complete बुट हो करेंगे अपना question number six तो यह रहा हमारा question number six यह कह रहा एक डाकिया किसी नगर के पास ही इस्थित एक उप नगर में एक व्यापारी को पार्सल पहुचाने के लिए cycle पर जाता है बिविन समयों पर नगर से उसकी दूरियां निम्न आलेक द्वारा दर्स आये वुर् shrinkus कृषण पर समय दर्सा आने के लिए क्या päेमाना प्रयोक किया गया है यह आपक के लाइन होती है वो हमारी वाई अक्ष होती है इन्होंने एक्स अक्ष की बात की है ठीक है तो यहां पर उन्होंने यहां आठ बजे से लेकर नौ बजे नौ बजे से लेकर दस बजे दस बजे से लेकर ग्यारा बजे ग्यारा से बजे से लेकर बारा बजे और इधर समय दिखाया है इधर दूरी दूरी बताईए एक सक्ष्पी की बात किया है एक सक्ष्पी हमारा क्या है समय है देखे हम आठ बजे एक घंटे के लिए बोला है क्या एक मतलब उन्होंने पैमाने की बात किये पैमाना हमारा कब लगेगा जब एक घंटे की बात तो यहां पे समय है तो एक घंटे की बात होगी किसी और शीज करिया होता तो उसमें भी एक की बात होती तो इसमें भी एक बात होती तो आठ से लेकर नौ तक बात कर लो या नौ से लेकर दस तो यही हमारा क्या हो जाएगा पैमाना हो जाएगा तो हम यहां पर आंसर लिख देंगे यहीं पर लिखे दे रहे हैं आंसर ठीक है यहां पर आंसर हो जाएगा हमारा एक घंटा बराबर चार इकाई बस यही पूछा गया था ठीक है आप करेंगे दूसरा वाला पार्ट यह क कितना समय लिया समय की बात कर रहे हैं पूरी आत्रामें कहां astrology लगा रहा है तो यह कितना समय लगा रहा है तो यह 12ले मारी तो यह यह है 2 दो पहुंच मेरे यह Toronto towards the day 11-12 बीच में मतलब 12 12 के जा रहा है कितना ग्यारा कि उद्जा समय ले रहा हैesch 20.301 बजह तक का समय ले तो हमारा आंसर भी क्या हो जाएगा यहां पे साढ़े तीन घंटे हो जाएगा ठीक है तो हम यहां पर लिख देंगे उसमीं कितना समय लिया तो यहां पर लिख देंगे तीन सही एक बटे दो घंटा घंटे को हम एच्छते डिनोट कर दे रहें क्योंकि यहां पे ज़्यादा स्पेस नहीं है तो आवर लिखे दे रहें ठीक है आवर का मतलब ही घंटा होता है अब यहां पर लिखाया व्यापारी के इस्थान की नगर से दूरी कितनी है ठीक है व् उसका इस्थान और नगर की दूरी कितनी है तो वह हमें बताना है तो हम यहां पर देखते हैं इस ग्राफ को जब ध्यान से देखते हैं तो यह प्यापारी का इस्थान है ठीक है और नगर जो है कहां पर जा रहा है यहां पर नगर की दूरी यह लास्ट नगर जो है वह यहां की ती तो इसका मतलब किया हो जाएगा 32 किलूमीटर हो जाएगा तो दूरी हमारी कितनी निकल कि आएगी 22 पी तो हम यहाँ पर क्या लिग देंगे 22 किलूमीटर अंठीक है आप करेंगे वाला राकिया के लिए रुका था तो अब हम देखते हैं कि यहां पर नीचे चलते हैं तो यहां पर लिखाया 10 अ.म मतलब सुबह के 10 वजे से लेकर और यह रुका कब तक था आधे टाइम तक रुका था मतलब आधे घंटे तक रुका था 10 से लेकर साड़े 10 के तक रुका था तो हम यहां पर लिख देंगे 10 से लेकर साड़े 10 तक वह रुका था तो हम यहां पर लिख देंगे सुबह 10 10 कि से साढ़े 10 तक ठीक है इतनी देर के लिए तक फिर ने अंतराल में उसकी चाल सब से अधिक ती किस अंतराल में हुशकर सबसे ज्यादा आधिकती तो हम धे देखेंगे लेज़ाएं सबसे ऊचा कब जा रहा है तो हम ने देखा है यहां से 0 से start हो सकते दए only around 9 मतलब कितना दूरी कि कर रहा है एक कम से एक सब्सक्क्राइब कि किरा कि 10鄉 या से समझ लो यहां और यहां से समझ रो तो यहां से लेकर यहां तक ठीक है अगले एक घंटे में कितनी किलो मेटर चला तो हम वह था 14 पे पहुंच गया 22 तो कितना हुआ एक गंटा दो गंटा तीन गंटा चार गंटा ठीक है अब यहां पर हम गिलेंगे तो हमारा क्या हुआ दो दो चार दो आठ गंटा आठ गंटा नहीं आठ किलो मेटर यहां पर चला तो सबसे ज्यादा दूरी कि एक घंटे में कपार किये सुबह 8 वज़े से लेकर सुबह 9 वज़े तक तो यह हमारा आंसर हो जाएगा कि संत्राल मे यहां पर लिखते हैंगे सुबह आट बजह से नाव तक किन और थे तक चाहित यह वाला कुश्चिन भी हमारा और वाला कुश्चन तो भाई यह रहा हमारा इस एक साइस का लास्ट वाला कुश्चन टिके इस को करने से पहले मेरी आप से अंबल रेक्वेस्ट है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज कर लिए ठीक है और हमारे आप जो जिस्टेडी को प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर लीजेगा यहां पर कुशन कर रहे हैं नीम आलेकों में कौन कौन से आलेक समय व प्लापी देना है जैसे कि हम पहला वाला ग्राफ देख रहे हैं यह तरिके समा चला है है तापमान भी हमारा समय यह सबस्था जैसे मर्मी का मोसम रहा है जैसे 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 हमारा समय बढ़ रहा है जैसे समय बढ़ा वैसे गर्मी भी बढ़ रही है तो यह चीज संभव है तो इसका आंसर इस तरीके से यहाँ पर लिख देंगे एक वाले का संभव है क्यों संभव है तो हम यहाँ पर लिख देंगे क्योंकि यहाँ समय के साथ तापमान बढ़ रह है अब हम दूसरा वाला पार्ट करेंगे दूसरे वाले पार्ट को जो हम देखते हैं यहां भी इसमें भी समय दिया है इसमें भी temperature दिया गया है तो मान लो हमारा इस तरीके से समय बढ़ रहा है एक तो तीन चार ठीक है इस तरीके से हमारा समय बढ़ रहा है और यहां पर भी हमारा यह क्या है इस तरीके से एक तो तीन चार यह हमारा temperature बढ़ रहा है ठीक है तो हमारा समय पहले घंटे में टंपरेचर जादा था अगले घंटे में हमारा टंपरेचर कम हुआ उसके अगले घंटे में हमारा टंपरेचर और कम हुआ उसके अगले में हमारा टंपरेचर और भी ज्यादा कम हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ इसका हम इसको समझा सकते हैं सर्दी के मौसम में सर्दी के मौसम में क्या होता है कि जैसे जब हम गर्मी से सर्दी के मौसम में जाते हैं सर्दी से गर्मी के मौसम में जब सर्दी के मौसम में जाते हैं दो हमारा यहां पे हमारी के हुझा है फली है कलतता जा पर लिया तो जैसे समय जारा बढ़ता लारा थट तो यह भी हमारा समभव है फोसब पर लिख देंगे समभव है आप Совете क्योंकि यहां पर लिख देंगे कर लोज पैस कि यहां समय के साथ तापमान घट रहा है तो यह हमारी कंडिशन बन रही थी आप हम करेंगे थर्ड वाला क्वेश्चन तो थर्ड वाला पार्ट जो है वह हम से क्या कर रहा है इसको ध्यान से देखिएगा यहाँ पे क्या है एक दो तीन मानलो इस तरीके से पहला घंटा दूसरा आप right और यहां पे हमारा पासटारी के से से एक तो तीन चर-वाच इस तरीखे से दिया है है यहां पे हमने देखा कि लोगान इससी तापमान जो है है बढ़ते ही जा यहां एक दम से तापमान भाड़ सलगे मैं कुछ भी नहीं था इसके पहले कुछ never इसके बाद में कोई temperature है बस इस ही टाइम पे अगदम से बढ़ गया कभी ऐसा हुआ है आपके साथ मतलब इतने साल यह हो कोई किसी से पोछ लो लेकिन ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि इसके पहले तापमान कुछ भी नहीं था इसके बाद में तापमान कुछ नहीं था सिर्फ ए यहां पर लिख देंगे क्योंकि यहां तापमान सिर्फ एक ही समय पर बढ़ता जा रहा है ठीक है ऐसा नहीं हो सकता है अब हम करेंगे फोर्थ वाला तो फोर्थ वाले में हमारा दिया गया है यहां पर हमान लो यहां पर अमारा समय जो एक दो तीन चार्र तहों यहां पर मानलो 16 toありがとう अब हमारा क्याल गया है कि समय बढ़ता जा रहे एक वज़ता शरह कि हर समय दीक्री शेलसे थो बज़े सब्सक्राइब है कि हमारा समय बढ़ता रहा तो आप मान में कोई भी फर्कना पड़े हम जान देना किसी टाइम पर गर्मी ज्यादा होती है अगर दिन की बात करें किसी की इस दिन की वात करें सूबह आ गटता है तो हमारा ताप मान बढ़ता है इस तरीके से सहता है विल्कुल इस्थिर नहीं रहता है कि ताप मन सेम ही नहीं है तो हम यहां पर क्या कर देंगे यहां पर हम लिख देंगे कि संभव नहीं है ठीक है क्योंकि ताप मान इस्थिर है मतलब एक ही पॉइंट पे मतलब एक ही तेम्परेशर ज़र सारा है क्लास पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइकन ना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्ट एक्सिरसाइज के साथ और तक के लिए बाए बाए